बॉल्यूड सिल्व स्क्रीन प्रेजेंटिंग लायन जलेवी जरूर खिलाओंगा उसके पास इतने पैसे नहीं है कि यो अपने छोटे भाई को जलेविया खिला सके सरू कहता है कि एक दिन हम दुकान की सारी जलेविया खरीद लेंगे अब कोईले के बदले ने थोड़ा सा दूद दिया जाता है और ये दोनों भाई खेलते हुए अपने घर वापस पहुँच जाते है जहां पर सरू और गुड़ू की एक छोटी बहन भी है ये तीनों अपनी मा के साथ रहते है सरू की मा अपने दोनों बच्चों से पूस्ती कि यो दूद कहां से लेकर आए लेकिन वो इस बात का कोई भी जवाब नहीं देते सीरात को सरू का भाई गुड़ू काम पर जा रहा होता है सरू कहता है कि मैं भी तुम्हारे साथ काम पर चलूँगा उसका भाई कहता है कि तुम मेरे साथ नहीं चल सकती क्यूंकि काम पर बोर्य उठानी पड़ती है और इस काम के लिए तुम बहुत छोटे हो सरु अपने सिर के ओपर चियर उठाकर दिखाता है साथी साथ उस साइगिल भी उठाने की कोशिश करता है सरु कहता है कि मैं कोई भी काम कर सकता हूँ सरु की जित करने पर उसके भाई को उसे अपने साथ ले जाना पड़ता है ये दोनों की दोनों एक ट्रेन स्टेशन पहुंशते हैं सरु अपने भाई गुड़ू की गोद में ही सो जाता है उसका भाई उसे उठाने की कोशिच भी करता है पर सरू बहुत छोटा है उसे बहुत नीदा रही होती है वो कहता है कि मुझे सोने दो सरू का भाई गुड़ू उसे एक बैंच पर लिटा देता है और कहता है कि मैं कल सुबह काम करकर वापस लोट जाओगा तुम यही पर रहना जाने से पहले सरू अपने भाई को कहता है कि जब तुम लोटोगे तो जलेबी लेकर आना वो कहता है कि ठीक है सरू कहता है दो हजार जलेबिया इसके बाद उसका भाई गुड़ू काम पर चला जाता है कुछी देर बाद जब रात और भी गहरी हो जाती है स्टेशन पूरी तरह से खाली हो जाता है इस पूरे स्टेशन पर सिर्फ एक ही बच्चा होता है और वो होता है सरू सरू वहीं प्लैटफॉम पर खड़ी एक ट्रेन में जाकर बैट जाता है कुछी देर बाद उसे नीद आ जाती है सुबह जब उसकी नीद खुलती है तो ट्रेन चल रही होती है सरू ये देखकर घबरा जाता हो ट्रेन में चारो तरह भागता है वो अपने भाई को आवाज भी देता है साथी साथ ओ ट्रेन के दरवाजे खोलने की भी कोशिश करता है पर दरवाजे पूरी तरह से लॉक्ट होती है इसलिए ट्रेन के कई बार रुकने के बाद भी वो ट्रेन से बाहर नहीं निकल पाता ट्रेन की भोगी पूरी तरह से खाली है सरू भूका प्यासा इस ट्रेन में फस्ट चुका है कुछ दिन का सफर ते करने के बार ट्रेन कलकत्ता वेस्ट बंगाल पहुंच जाती है यानि सरू के घर से 1600 किलो मिटर दूर सरू मध्य परदेश के खांडवा डिस्ट्रिक्ट से है वो स्टेशन पर उतरता है जहां पर बहुत ज़्यादा भीड होती है वो टिकट काउंटर पर जाता है और कहता है कि मुझे अपने घर जाना है पर यहाँ पर सब बंगाली में बात कर रहे होते हैं सरू को किसी की बात समझ में नहीं आती वो वहीं स्टेशन पर बैठे अपने जैसे कुछ बच्चों के साथ जाकर बैठ जाता है जिनके पास कोई भी घर नहीं होता पर कुछी देर बाद यहाँ पर कुछ लोग आते हैं जो उन बच्चों को उठाकर अपने साथ ले जा रहे होते हैं सरू किसी तरह से वहाँ से भाग जाता है और वो एक बार फिर से रात के अंधेरे में इस बड़े शहर में पूरी तरह से अकेला है उसे भाग भूग भी लगी होती है तबी उसे देवी माता की एक मूर्ती देखती है वो देवी मा को नमन करता है और देवी मा के चर्णों में जो प्रसाद होता है वो उस प्रसाद को खाता है अगली सुबर सरू ट्रेन ट्रैक पर चल रहा होता है क्योंकि वो अपने घर जाना चाता है तब ही यहाँ पर एक औरत आती है जिसका नाम नूर होता है वो सरू से पूस्ते कि तुमारा घर का है वो कहता है कि गनेस्तले यह मध्य परदेश में इतना चोटा गाउं होता है जिसके बारे में किसी को कुछ नहीं पता होता नूर उसे अपने घर ले जाती है उसे खाना खिलाती है नलाती है वो कहते है कल सुब एक आदमी आएगा जो तुम्हारी मदद करेगा वो तुम्हें तुम्हारी मम्मी से मिलवा देगा अगली सुबा यहाँ पर रामा नाम का एक आदमी आता है वो सरू की पूरी बॉडी चेक करता है और नूर को धीरे से कहता है कि तुमने बहुत अच्छे से काम किया उन्हें ऐसी लड़के की तलाश दी सरू को इन दोनों पर शक हो जाता है इसलिए मौका देकर इस घर को छोड़ कर भाग जाता है सरू अपने कई दिन हावड़ा ब्रीच के आसपास गुजारता है उसे हमेशे अपनी मम्मी की याद आती है कि किस तरह से उसकी मम्मी पत्थर तोड़ा करती थी और वो अपनी मम्मी की मदद क्या करता था सरू अपनी मम्मी से बहुत प्यार करता है पर अब वो यहां से 1600 किलो मीटर दूर है जिसके बारे में सरू को कुछ भी नहीं पता सरू को इसी तरह से यहां पर दो महीने पीच जाते हैं और एक सुबा जब बारिश हो रही होती है तो वो एक कैफे के बाहर बैठा होता है कैफे के अंदर एक लड़का कॉफी पी रहा होता है और बाहर से सरू उसकी नकल उतार रहा होता है वो लड़का बाहर आता और सरू को कुछ खाने के लिए देता है इसके बाद वो सरू को अपने साथ पुलिस टेशन ले जाता है वो बताता है कि इस लड़के को बंगला बोली नहीं हाथी, यह हिंदी में बات करता है जब मैंने से पूछा कि यह कहां से है, तो इसने बताये कि यह गनेस तल्ले से है इस जगा के बारे में नहीं फोलीस वाले को कुछ पता होता है पर सरू के घर का, उसके गाओं का, उसके परिवार का कुछ भी पता नहीं चलता इसलिए पुलीस उसे एक अनाथ आश्रम में भेज देती है सरू तीन मेहने वहाँ पर गुजारता है और तीन महने के बाद सरू से एक लेडी मिलने आती है जिसका नाम मिसिस सूध होता है वो सरू को बताती है कि पिछले तीन महनों से हम तुमारी अम्मी को तुमारे परिवार को ढूरने की कोशिश कर रहे हैं पर कुछ भी पता नहीं चला, हमने नियूस पेपर में इस्तिहार भी दिया, जिस नियूस पेपर को हर रोज डेड़ करोड लोग पढ़ते हैं, पर इसका भी कोई फायदा नहीं हुआ, सरू कहता है कि मेरा घर यहां से बहुत दूर है, मैं अपनी अम्मी के पास, गुड़ू के पास जाना चाहता हूँ, मिसिस सूद कहती कि हमने हर जगा तलाश करने की कोशिश की, अब इंतिजार का कोई फायदा नहीं है, एक ऑस्टेलियन कपल है जो तुम्हे अडॉप्ट करना चाहता है, वो बहुत अच्छी लोग है, उनके साथ तुम बहुत खुश रहोगे, इसके बाद मिसिस सूद सरू को अपने साथ अपने घर ले आती है, जहाँ पर कुछ और बच्ची भी होते हैं, मिसिस सूद सबको इंगलिश के वर्ट टेबल मैनर से सब कुछ सिखाती हैं, और अब सरू को ऑस्टेलिया भीज दिया जाता है, जहाँ पर मिस्टर जॉन और उनकी वाइप सू, जिन्होंने सरू का डॉप्ट किया होता है, उसे देखकर वो बहुत खुश होते हैं, सरू को ये अपने घर ले आती हैं, छोटे से मिट्टी के घर में रहने वाला सरू जब इस घर को देखता है, तो पूरी तरह से हैरान होता है, साथी साथ वो बहुत से नए है, सरू की मौम जिसका नाम सू है, जिसने सरू का डॉप्ट किया है, वो सरू से इंगलिश में कहती है कि मुझे पता है कि तुम्हारा सफर इतना आसान नहीं था, तुम मुझे इस वक्त कुछ नहीं बता सकते, पर एक दिन तुम मुझे सब कुछ बताओगे, सरू धिरे धिरे इनकी भाषा, इनका रहन सेन सीखना शुरू कर देता है, बहुत जल्द वो इन सब के साथ कमफर्टिबल हो जाता है, मिस्टर जॉन और उनकी वाइप सू सरू से अपने बेटी की तरह प्यार करती है, वो उसकी जिन्दगी में किसी तरह की कोई कमी नहीं होने देती, एक साल बाद ये एक और बच्चे को अडॉप्ट करते हैं, जो इनके साथ अर्जस नहीं हो पाता, वो अपने आपको नुक्सान पहुचाना शुरू कर देता है, पर मिस्टर जॉन और उनकी वाइप इस बच्चे को कंट्रोल करने की समझाने की कोशिश करते हैं, क् कि वो इसकी मदद करना चाते हैं, उसी रात को मिस्सी सू रो रही होती है, सरू उनके पास जाता है, और उनके गले से लग जाता है, यानि कि अब उसने पूरी तरह से उन्हें अपनी मौम मान लिया है, दीरे दीरे वक्त पीता और 20 साल पीत जाते हैं, सरू अब बढ़ा हो दूसरे को पसंद नहीं करते हैं, सरू अब होटल मैनेजमेंट की इंट्रोडक्टरी क्लास में पहुंच जाता है, जहां पर सब अपने बारे में बताते हैं, सरू कहता है कि वो अपना होटल खोलना चाता है, साथ ही वो ये भी बताता है कि वो इंडिया में कैलकटा से है, इसके बाद यहाँ पर जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं वो सब के सब हाउस पार्टी रखते हैं जहाँ पर सरू भी जाता है यहाँ बहुत सारे इंडियन स्टूडेंट्स भी होते हैं इसलिए यहाँ पर खाने में बहुत सारा इंडियन फूड होता है और सरू जब तो इसके आँखों में आशू आ जाते हैं। तो हो किया था, यहाँ पर एक लड़का उसे फूसता है कि ओट्रेन में कितने दिन तक था। सरू कहता है दो-तिन दिन तक, वो लड़का उसके गाउं का नाम पूसता है, सरू कहता है गनेस्तले, लेकिन सरू को अब ये भी नहीं पता कि वो अपने गाउं का नाम अच्छे से प्रनाउंस कर पा रहा है कि नहीं, क्योंकि उसे हिंदी बोलनी नहीं आती, वो अब सिर्फ पूल सकता है, यहां पर एक लड़का उसे कहता है कि कैलकटा के हावड़ा ब्रिस से, जहां पर तुम बच्छपन में पहुंचे थे, अगर वहां से हम टाइम और ट्रेन की स्पीड को कैलकुलेट करें और वापस जाएं तो हम तुमारे गाउं के आसपास की रेडियस में प उनों एक दूसरे की तरब अट्रेक्टिड होते हैं, इसलिए रात को ये दोनों एक दूसरे के फिजिकली बाहुत क्लोज हो जाते हैं, अगली सुबह जब सरू उठता है तो उससे अपने पैरेंट्स की, अपने घर की, अपने गाउं की याद आती है, उससे ऐसास होता है क उसके खो जाने के बाद उसकी मौम, भाई, भेन उसके लिए कितना परिशान हुए होंगे, इसलिए गूगल अर्थ एप्लिकेशन के जरिये, साथी साथ साथ स्टेशन से अपने घर की जो दूरी होती है, उसकी कैल्कुलेशन करकी, हर तरह से अपने गाउं गणे इस तले क ढूडने की कोशिश करता है, पर उसकी सारी कोशिश पूरी तरह से बेकार हो जाती है, धीरे धीरे वक्त बीता और तीन साल बीच जाते हैं, लूसी का और सरु का रिष्टा बहुर भी गहरा हो चुका है, ये दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, पर सरु आजब अपने परिवार के लिए परिशान है उसे कई बार अपने भाई की छवी दिखती है उसे एसास होता है कि उसका भाई उसे कह रहा है कि उसे घर चले जाना चाहिए सरू अपने परिवार की यादों में उन्हें ढूंडने में इतना खोया होता है कि धीरे धीरे वो लूसी से अलग हो जाता है वो लूसी से कहता है कि तुम मुझसे बहतर इंसान डिजर्फ करती हो लूसी और सरू अलग हो जाते हैं कई मैनों के बाद लूसी को सरू जब एक दिन एसकेलेटर पर देखता है तो वो उससे बात करता है वो लोसी से कहता है कि वो उसे बहुत मिस करता है इसके बाद एक बार फिर से दोनों एक दूसरे के बहुत क्लोज आ जाते है लोसी सरू से कहते है कि तुम्हें अपनी मॉम के पास जाना चाहिए उन्हें तुम्हारी जरूत है सरू अपनी मौम के पास जाता है जिनकी तवियत खराब होती है सरू को आस तक ये लगता था कि उसकी मौम ने उसे इसलिए डॉप्ट किया क्योंकि वो कभी मा नहीं बन सकती पर सू सरू को बताती है कि मैं माप बन सकती थी पर मैंने और तुमारे डैड जॉन ने डिसाइड किया था कि हम दो बच्चों को अडॉप्ट करेंगे क्योंकि इस दुनिया में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिने माप बाप की परिवार की जरूरत है वो सरू को अपने बच्पन का एक एकस्पिरियंस भी बताती है वो कहती है कि मेरे डैड बहुत जादा अलकॉहल पीते थे वो एक अच्छे इंसान नहीं थे मैं हमेश्या डरी डरी रहती थी और एक दिन जब मैं अपने घर के पीछे गई तो मैं चाहती थी कि धरती मुझे निगल ले तब ही मुझे खेट के दूसरी तरव एक बच्चा दिखा जिसकी ब्राउन स्कीन थी और अगले पलो बच्चा मेरी साइड में खड़ा था उस पल मुझे एसास हो गया कि अपने भाई को ढूड़ना चाहता है इसलिए एक बार फिर से वो गूगल अर्थ पर अपने गाउं को ढूड़ने की कोशिश करता है और जब वो इंडिया के अलग-लग हिस्सों को जूम करके देखता है तो उसे वो जगा देख जाती है जहां पर उसकी मौम पथर थोड़ा करती थी इसके बाद वो धीरे धीरे आसपास की पूरे एरिया को सर्च करता है और उसे अपना गाउं जिसका नाम गनेस तलाई है वो मिल जाता है उसने पता चल जाता है कि उसका गाउं मध्यापरदेश के खांडवा डिस्ट्रिक्ट में है इस बास चो बहुत खुश होता है वो इबात लूसी को और अपनी मॉम को भी बताता है उसकी मॉम भी उसके लिए बहुत खुश होती है जहां पर बच्पन में वो अपनी मॉम अपनी भाई और अपनी बहन के साथ रहा करता था पर अब इस घर में कोई भी नहीं रहता वो आस पड़ों से पूछने की कोशिश भी करता है और उसकी भाषा किसी को भी समझ नहीं आती और ना ही अब वो हिंदी समझ सकता है तब ही वहाँ पर एक आदमी आता है जिसे इंगलिश आती है सरू उसे अपना अपने भाई का और अपनी बहन का नाम बताता है उसे पूसता है कि जो परिवार पहले इस घर में रहता था अब वो कहां चला गया पर वो आदमी उसकी बात का जवाब नहीं देता वहाँ से चला जाता है पर कुछी पलों के बाद वो लौट कराता है और सरू को इशारा करता है सरू जब उस तरब जाता है तो वो देखता है कि सामने से एक बूड़ी औरत आ रही होती है और ये औरत और कोई नहीं बलकि वो होती है जिसकी गोद में सरू ने अपना बच्वन बिताया था ये उसकी बाइलोजिकल मौम होती है वो उनके गले लगकर बहुत रोता है सरू की मौम आस तक इस गाउं को छोड़ कर इसी लिए नहीं गई थी क्योंकि उसे यकीन था की एक दिन उसका बेटा लूट कर जरूर आएगा सरू की भेच्वन भी यहां पर होती है वो अपनी भेच्वन को अपने गले से लगा लेता है पर सरू अपने भाई से मिल नहीं पाता उससे पता चलता है कि जिस रात वो अपने भाई के साथ काम पर गया था पर सरू को नींदा रही थी इसलिए उसके भाई ने उसे बैंच पर सुला दिया था और जब उसका भाई जा रहा था तो सरू ने अपने भाई से कहा था कि सुबे जली भी लेकर आना उसी रात को उसके भाई गुड़ू की एक ट्रेन दुरुगटना में मृत्य हो गई थी यानि की एक मा ने एक ही रात में अपने दोनों बेटों को खो दिया था पर उसकी उमीद इश्वर पर उसकी आस्ता थी जो इतने सालों तक वो अपने चोटे बेटे सरु का इंतजार करती रही और आज 25 सालों के बाद उसका बेटा वापस लोटा है सरु इसके बाद ऑस्टिलिया में अपने मॉम और डैड को कॉल करता है वो ने बताता है कि मुझे मेरा परिवार मिल गया पर इससे कुछ भी नहीं बदलता आज भी आप मेरे लिए वही हो जो पहले थे आप मेरे मॉम डैड हो इसके बाद सरु उन सभी जगाओं पर जाता है जहां पर वो अपने भाई के साथ खेला करता था और इन जगाओं पर जाकर उसे अपने बच्पन की याद आ जाती है जब वो इनी रास्तों पर अपने भाई के साथ चला करता था सरु को यहां पर एक और बात पता चलती है कि उसका नाम सरु नहीं बलकि शेरु है जिसका मतलब होता है लाइन अंत में हमें कुछ रियल फुटेज दिखाई जाती है जिसमें सरु के वो माबाब जिन्होंने उसे अडॉप्ट किया था वो इंडिया आते हैं इंडिया में सरु की जो असली बायलिजिकल मौम होती है वो उन्हें अपने गले से लगा लेती है तो ये थी सची कहानी सरु की ओफिशल रिपोर्ट के मुताबिक पता चलता है कि भारत से हर साल 80,000 बच्चे गायब होतें लेकिन उसमें से 1% भी बच्चे ऐसे नहीं है जिनकी किसमत सरु की तरह हो इसलिए इस पूरी कहानी इस पूरी फिल्म के जो हीरो है वो और कोई नहीं बलकि मिस्टर जॉन और उनकी वाइब सू है जो अपने बच्चे पैदा कर सकते थे पर उन्होंने फैसला किया कि वो अपने बच्चे पैदा ना करके उन बच्चों को एडॉप्ट करेंगे जिनके पास घर नहीं है ताकि उन्हें एक अच्छा घर मिल सके अगर इस दुनिया में हर एक इनसान के सोच इसी तरह से हो जाए तो ये दुनिया स्वर्ग बन जाए तो ये थी पूरी कहानी फिल्म लॉइन की ये फिल्म सन 2016 में रिलीज वी थी इस फिल्म का बजट था 12 मिलियन डॉलर्स और बॉक्स ओफिस पर इसने कमाई की थी 141 मिलियन डॉलर्स की उमीद करते हैं कि ये कहानी आपको पसंद आई होगी